हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 8th class के लिए ये ट्राइडीज चैप्टर का नाम है Mensuration, और ये मैथ का बड़ा ही आसान टॉपिक है। समझने के बाद आपको एंजॉय भी होएगा। इसमें क्या चीज़ है, ये ट्राइडीज हम जो कर रहे हैं इसमें हमें एक पैरेललोग्राम दे रखा है, ये वाला, और जो लिखा हुआ है let us read and understand what is it saying to you. We know that parallelogram is also a quadrilateral. हम जानते हैं कि पैरेललोग्राम भी एक क्वाड्रिलेटरल होता है, क्योंकि पैरेललोग्राम की भी चार साइडें होती है जैसे कि क्वाड्रिलेटरल की होती है। Let us also split such a quadrilateral into two triangles. Find their areas and hence that of the parallelogram. आपको क्या करना है, इसको डिवाइड करना है दो ट्रायंगलों में, जैसे ये डिवाइड कर रखा है बीच में डायगोनल ड्रॉ करके, और फिर इसका एरिया निकालना है। इस, जो अलग-अलग जो ट्रायंगल मिल गए हैं इनका एरिया निकालना है, और उसके बाद आपको पैरेललोग्राम का एरिया निकालना है, जो कि आपको पता है, क्योंकि पैरेललोग्राम का एरिया होता है one by two base into height, नहीं होता ना, वन बाई टू नहीं आएगा, बेस इंटू हाइट होगा। Does this agree with the formula that you know already? क्या ये वाला फार्मूला जो अभी आपने ड्राइव किया है ट्रायंगल से, क्या वो पैरेललोग्राम के फार्मूले के जैसा ही है? वो हम अभी देखेंगे और ज़्यादा क्लैरिटी भी हो जाएगी कि क्या इसमें क्या रखा है। तो एक पैरेललोग्राम है वो हम ड्रॉ करेंगे, पेज नंबर 174। पैरेललोग्राम ड्रॉ कर लेते हैं, ये वाला नाम दे दिया अपनी तरफ से ए बी सी डी, इसमें नहीं दिया हुआ क्वेश्चन के अंदर। जो ये हाइट है इसको इस्तेमाल, इसका नाम दिया गया एच, और जो ये इसी तरह से यहाँ पर भी ये हाइट ड्रॉ की गई है, इसे एच लिख दिया। ये डायगोनल ड्रॉ किया हुआ है ये वाला, ओके। अब हम लेंगे triangle, in triangle A C D, दो ट्रायंगलों में डिवाइड हो गया ना ये, एक ट्रायंगल है ए सी डी और एक ट्रायंगल है ए सी बी, दो ट्रायंगल हो गए हैं, ठीक है। ट्रायंगल ए सी डी के अंदर हमारे पास बेस ये बी है, ये बी है, क्योंकि पैरेलल साइडें बराबर होती है ना, इसलिए।
In triangle A C D base, base होगा ये ए डी जो कि बी के बराबर है, और जो हाइट है इस बेस के ऊपर, इस बेस की, इस ट्रायंगल की इस साइड के अपोजिट जो पॉइंट है उससे इसके ऊपर परपेंडिकुलर डिस्टेंस, वो हाइट यूज करेंगे जो कि एच है। तो इसका एरिया क्या होगा, area of triangle A C D one by two base into height. फार्मूले वगैरह तरीके से लिखो, शॉर्टकट मत करो, अच्छा नहीं है। बच्चे शॉर्टकट करते हैं और इससे टीचर्स भी इरिटेट होते हैं कि देखो क्या कर रखा है इसने, समझ में नहीं आ रहा कब क्या चीज़ जोड़ दी। बेस बी हाइट एच, तो ये हो गया, ठीक है, बी एच बाई टू। अब दूसरा ट्रायंगल लेंगे, एक ट्रायंगल हमने ये वाला लिया और एक ट्रायंगल हम ये वाला लेंगे। In triangle A B C base है वो हुआ बी यूनिट ये वाला, और इस बी सी को छोड़ के जो पॉइंट बच गया वो है ए। उस ए से ए बी सी के अंदर बी सी को छोड़ करके जो पॉइंट बच गया वो है ए, वो होता है इसका अपोजिट। उस अपोजिट पॉइंट से इस बी सी पर परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस है वो लेंगे, जो कि है यहाँ एच। हाइट है वो हुई एच यूनिट। अब area one by two multiply base multiply height, one by two base है बी, हाइट है H, B H by two, ये भी बी एच बाई टू ही आई है। अब area of A B C D जो पैरेललोग्राम है वो क्या है, area of A B C plus area of A C D. A B C का एरिया अभी निकाला हमने बी एच बाई टू, और ए सी डी का एरिया वो भी बी एच बाई टू है। दोनों का बेस सेम है तो ऊपर की एडिशन हो जाएगी बाई टू, टू से टू कट गया, क्या आया बेस, यानी कि बे, बी एच आ गया, बेस मल्टीप्लाई में हाइट। क्लियर हुआ? गुड। अब आपको ये भी पता है कि भाई एरिया ऑफ Parallelogram A B C D का अगर हम निकालें तो उसमें होता है बेस मल्टीप्लाई हाइट, इसकी यही फार्मूला होता है बेस मल्टीप्लाई हाइट। अब इन दोनों ट्रायंगलों को जोड़ने भी तो पैरेललोग्राम ही बना है, और सीधा फार्मूला अगर करें तो बेस इंटू हाइट हाइट होता है जो कि बी एच होगा, जो कि यहाँ पे हमारी आई है, राइट। तो यही ट्राइदीज था कि आपको क्या करना है, आपको इसको दो ट्रायंगलों में डिवाइड करना है। जैसे पहले वाला केस था उसमें आपको ट्रेपीजियम का समझाया गया था, जिसके अंदर इस ट्रैम इस ट्रेपीजियम को तीन टुकड़ों में बांटा गया था, ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल, रेक्टेंगल और ये ट्रायंगल, और इन तीनों का प्लस करके हमने ट्रेपीजियम का फार्मूला निकाला तो वो ये आया था, राइट। और बिल्कुल वैसे ही हमें मतलब ये फार्मूला डेरिवेशन हो गया, और ये आप यही समझ लीजिए कि फार्मूला डेरिवेशन ही है कि आया कैसे। ए बी सी डी का एरिया जो पैरेललोग्राम है वो बेस इंटू हाइट क्यों होता है, दैट्स इट. और आपको ये आपको वैसे लानी होता है, क्लियर है। तो होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ये ट्राइदीज। इस ट्राइदीज में सिंपल यही बातें थी कि भाई आप इसको ड्राइव करके दिखाओगे। डन। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्राइदीज के साथ। वो इसके बाद करेंगे अब हम ये वाला केस जिसमें क्वाड्रिलेटरल का एरिया कैसे निकालेंगे वो देखेंगे। वैसे ही जैसे कि ट्रायंगल, दो ट्रायंगल हो गए और उसमें जो डिवाइड करने के बाद जो फार्मूला ड्राइव किया गया वो ये फार्मूला है जो हम यहाँ इस्तेमाल करेंगे। वन बाय टू जो बेस है, बेस के ऊपर जो परपेंडिकुलर हाइट है इनको एडिशन कर देंगे। बाकी देखेंगे उसके अंदर इसको एग्जैक्टली कैसे किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Always have a great time, bye.